हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सब कुछ बढ़िया होगा। यूपी पुलिस 2024 की तैयारी में अगर आप लगे हुए हैं तो Shri Ganesh academy चैनल आपका बहुत ज्यादा सहायक होगा। आज फिर से हम लोग आ चुके हैं सातवां मॉडल पेपर लेकर के, जहां पर बात करेंगे 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, जो हिंदी साहित्य से रिलेटेड होगा, हिंदी व्याकरण भी होगा, हिंदी साहित्य के क्वेश्चन भी होंगे, पूरे के पूरे आपके रिवीजन करा दिए जाएंगे और आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन यहाँ पे तय हो जाएगा। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप अपने लिए नहीं बल्कि अपनों के लिए नौकरी चाहते हो, माँ बाप के सम्मान के लिए नौकरी चाहते हो, एक मिडिल क्लास फैमिली को आप एक अच्छे स्तर में पहुंचाने का अगर प्रण लेकर इस चैनल पे आए हो, वर्दी चाहते हो, रुतबा चाहते हो वर्दी के नाम पे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि ये सारी ख्वाहिशें आपकी बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी। आज इस वीडियो को देख करके बहुत मजा आएगा, जोश के साथ पढ़िएगा। नए नए क्वेश्चन मैं लेकर आया हूं जो हंड्रेड परसेंट पेपर में आने ही वाले हैं, यानी आ ही जाएंगे, ये समझ के रखो। दो से तीन क्वेश्चन तो फंसने ही फंसने वाले हैं पच्चीस में से, इसलिए ध्यान लगा के पढ़िएगा। आइए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर दोस्तों है, भगवान शब्द का स्त्रीलिंग शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? ए भगवती, बी भाग्यवती, सी भागनी या डी भाग्यवान। बताइए दोस्तों। तो यहां पर ऑप्शन ए भगवती सही हो जाएगा। आपने पूजा पाठ में सुना भी होगा, भगवती वासुदेवाय नमः, ऐसा बहुत ज्यादा आता है, ठीक है। आगे भी दोस्तों यहां पे हम लोग बढ़ते हैं। यहां पर है दोस्तों, निम्नलिखित विकल्पों में से पुल्लिंग शब्द का चयन करें। ए तपस्विनी, बी परोपकारिणी, सी तेजस्वी या डी हंसिनी। तो दोस्तों यहाँ पे पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो यहां पर दोस्तों पुल्लिंग हो जाएगा ऑप्शन सी तेजस्वी। जो तेजस्वी है वो पुल्लिंग शब्द होता है, बाकी सब दोस्तों यहां पर स्त्रीलिंग शब्द हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहां पर सदा ही बहुवचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए घर, ऑप्शन बी प्रत्येक, ऑप्शन सी दर्शन या ऑप्शन डी मुनि। तो दोस्तों यहां पर ऑप्शन सी अर्थात दर्शन जो है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये सदा ही बहुवचन में प्रयुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कितने प्रश्न करने हैं? इस वाक्य में विशेषण भेद है, आपको विशेषण बताना है। नंबर ए परिणामवाचक विशेषण, नंबर बी संख्यावाचक विशेषण, नंबर सी सार्वनामिक विशेषण या नंबर डी गुणवाचक विशेषण। तो दोस्तों यहां पर कितने प्रश्न करने हैं ये आपसे पूछा जा रहा है और आप यहां पर आंसर देंगे कि दो करना है कि तीन करना है कि चार करना है। अर्थात यहां पे संख्या की बात हो रही है, यहां पर विशेषण कौन सा आ जाएगा? नंबर बी संख्यावाचक विशेषण। जिन्होंने सही किया लाइक कर दे वीडियो को, जिनका गलत हुआ है कोई बात नहीं है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोग ट्राई कीजिएगा। इस बार पुलिस की वर्दी तो लेकर रहेंगे, किसी भी हालत में प्रण ले लीजिए, पूरे जोश और उत्साह के साथ Shri Ganesh academy से चैनल से पढ़ाई करते रहिए। रोज सुबह आठ बजे और रोज सुबह नौ बजे, रात के आठ बजे डेली पचास पचास, तीस तीस, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन का यहाँ पर आपको क्वेश्चन पेपर हल कराया जाता है, जिससे आने के चांस बहुत अधिकतम हो जाते हैं और वे क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में फंसेंगे। ये क्वेश्चन दो तीन अंक आपको दिलाएंगे। हंड्रेड परसेंट पूरी की पूरी हिंदी आपकी तैयार करा दूंगा एग्जाम से पहले। बस आप जुड़े रहिए, अपने साथी संगतों को भी जोड़िए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, योग्य व्यक्ति ही पहचाना जाता है, वाक्य में योग्य शब्द क्या है? ऑप्शन ए परिणामवाचक विशेषण, ऑप्शन बी संख्यावाचक विशेषण, ऑप्शन सी सार्वनामिक विशेषण या ऑप्शन डी गुणवाचक विशेषण। तो दोस्तों यहां पर आपको पता है कौन सा है, व्यक्ति कैसा है, योग्य है, अर्थात योग्यवान है, उसके पास कुछ विशेषता है, अर्थात ये किस प्रकार का विशेषण हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और यहाँ पे गुणवाचक विशेषण किसे कहते हैं ये देख लीजिए, जिस विशेषण से किसी संज्ञा, सर्वनाम का गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, प्रकार, संबंध, दशा आदि का पता चले उसे गुणवाचक विशेषण कहा जाता है। और यहाँ पर दोस्तों योग्य व्यक्ति की पहचान पहचान बता रहा है, इसलिए यह क्या है, गुणवाचक विशेषण है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहां पर है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए में से दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प पहचानना है। तो यहां पर जो यहां पर है शब्द तो यहां पर दिया ही नहीं गई है पहली बात दोस्तों। यहां पर चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन ए चक्र है घर में धर में जिसके, ये सही होगा। ऑप्शन बी चक्र है अक्षर में जिसके की, ये सही होगा। या ऑप्शन सी चक्र धारण किया है जिसने, या ऑप्शन डी ये सही होगा, चक्र है जिनके घर में। तो दोस्तों यहाँ पे कौन सा सही है? तो दोस्तों आपको पता है ऑप्शन सी चक्र धारण किया है जिसने, उसे चक्रपाणि कहा जाता है। तो अतः अर्थात भगवान विष्णु के लिए ये कहा गया है। तो ये जो ऑप्शन सी है वो बिल्कुल सही होगा। बाकी यहाँ पर जो बनाए गए हैं वो अशुद्ध हैं। आगे यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आ गया है। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से सही शब्द का समास वाला विकल्प पहचानना है। सप्त सिंधु का समास क्या होगा ये आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन ए सात सिंधुओं का समूह, ऑप्शन बी सात सिंधुओं का समूह, ऑप्शन सी सात सिंधुओं का समूह, ऑप्शन डी सात नदियों का समूह। तो दोस्तों यहां पर आपको पता है सप्त सिंधु कहा जाता है, सप्त सिंधु किसे कहा जाता है आप लोग जल्दी से कमेंट बताइए। तो सप्त सिंधु कहा जाता है सात नदियों के समूह को, अर्थात यहाँ पे ऑप्शन जो डी होगा वो यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, काठ की हड्डी बार बार नहीं चढ़ती, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए दुर्भाग्य की मार बार बार नहीं होती, ऑप्शन बी बुरे दिन हमेशा नहीं रहते, ऑप्शन सी छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता, या ऑप्शन डी लकड़ी का बर्तन अग्नि से जल सकता है। तो यहां पर दोस्तों जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, अर्थात काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती का अर्थ हो जाएगा छल कपट का व्यवहार व्यवहार हमेशा नहीं चलता है। ठीक है, ये सारी चीज आप याद कर लीजिए। मैंने आपको बताया भी है कि लोकोक्ति और मुहावरे में क्या अंतर होता है, ये भी आप लोग रट लीजिए। कल से मैं दोस्तों यहां पर जो हिंदी का व्याकरण है उसका पूरा एक एक क्लास पढ़ाने वाला हूं, एक एक घंटे क्रिया का अलग, सर्वनाम का अलग, विशेषण का अलग, क्रिया विशेषण का अलग। वो क्लास अगर आप देखेंगे ना तो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी और फिर आप आएंगे यहां पर ना तो निश्चित रूप से आप वो कर सकते हैं जो कोई नहीं कर सकता है। हंड्रेड परसेंट आपको वर्दी मिल ही जाएगा। बस Shri Ganesh academy चैनल के साथ बने रहिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, अचानक घबरा जाना अर्थ के लिए निम्नलिखित में से उचित मुहावरा कौन सा है? नंबर ए हल्का हक्का बक्का रह जाना, ऑप्शन बी हाथों के तोड़े उड़ना, ऑप्शन सी भीगी बिल्ली बनना या ऑप्शन डी अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारना। तो दोस्तों यहां पर अचानक घबरा जाना, यहां पर बी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अचानक घबरा जाना का अर्थ होता है हाथों के तोड़े उड़ना, हाथों के तोड़े उड़ना, ये जो मुहावरा है उसका अर्थ होता है अचानक घबरा जाना। इसके अलावा जो यहाँ पर अलग मुहावरे आए हैं उनका भी आप अर्थ देख लीजिए। जैसे है हक्का बक्का रह जाना, इसका मतलब होता है भौचक्का रह जाना। भीगी बिल्ली बनना का मतलब होता है भयभीत हो जाना, डर जाना। अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारना का मतलब होता है जानबूझकर स्वयं को संकट में डालना। तो कोई भी मुहावरा आ सकता है, इसलिए मैं आपको चारों का अर्थ बताता हूं, इसलिए आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है। पुलिस में इस बार एक नए क्वेश्चन ये वाला फंसना ही फंसना है। आगे बढ़ते हैं। यहां पर अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें एक मुहावरा दिया गया है, घाट घाट का पानी पीना, और इसका अर्थ आपको बताना है। नंबर ए प्यास बुझाना, नंबर बी खुशी मनाना, नंबर सी लज्जित होना या नंबर डी बहुत अनुभवी होना। तो घाट घाट का पानी पीने का जो आशय होता है, जो मतलब होता है, वो होता है दोस्तों ऑप्शन डी, अर्थात बहुत अनुभवी होना। कहते हैं मैंने घाट घाट का पानी पिया है, अर्थात मैं बहुत ज्यादा ठोकरें खाया हूं या बहुत ज्यादा अनुभव किया हूं, बहुत चीजें पढ़ा लिखा हूं, ठीक है। तो भाई ये बहुत ही अच्छा है, ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आ सकता है, आप यहां पर देख सकते हैं। और यहां पर आप जो अनेक चीज आई है, अलग चीज आया है, जैसे प्यास बुझाना का अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है इच्छा पूरी करना। खुशी मनाना का अर्थ होता है बहुत प्रसन्न होना। लज्जित होने का अर्थ है किसी काम में असफल होना, ठीक है। वैसे दोस्तों एक बात यह भी है कि अगर आप भी अगर असफल हो गए वर्दी पाने में तो लज्जा तो आएगी, समाज में क्या मुंह दिखाया जाएगा। इसलिए पूरे दिन पूरे दिन रात एक कर देना चाहिए हम लोगों को, अपने लिए नहीं अपनों के लिए, घर परिवार के लिए, मिडिल फैमिली के लिए, उन लोगों के लिए जो हमारे बड़े लोगों से कहते हैं कि आपका बेटा कुछ नहीं कर सकता, उन लोगों के लिए जो अंद-, अंदर ही अंदर ऊपर से तो बहुत प्रसन्न दिखते हैं लेकिन अंदर से हम लोगों से जलते हैं, उनके लिए बिल्कुल इस बार वर्दी लेना ही लेना है। रुतबा के लिए दोस्तों एक बार सोचिए, आप पुलिस का वर्दी पहन करके चचक्के से अपने जब घर आएंगे, गांव आएंगे, तो पूरे गांव में कैसी रुतबा होगी आपकी, रिश्तेदार नातेदार में कितनी इज्जत होगी। वे जो आपको इज्जत नहीं देते हैं उनके निगाहों में आपका सलाम होगा आपके लिए। सोचो दोस्तों, लग जाइए, Shri Ganesh academy चैनल को सब्सक्राइब करो आज के आज। ये चैनल ना सिर्फ यूपी पुलिस के लिए बल्कि आपके आने वाली भविष्य की सभी परीक्षाओं के लिए आपका सहयोग करेगी। जरूर हम आपके लिए जुटे रहेंगे। जैसे मैंने पहली बार में पुलिस की भर्ती निकाली थी, जैसे मैं आज दरोगा के पद पर बैठा हुआ हूं।
अगले क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्प्रेक्षा अलंकार कब हो सकता है? ऑप्शन ए, उपमेय का निषेध कर उपमान की स्थापना हो। ऑप्शन बी, उपमेय में उपमान की कल्पना हो। ऑप्शन सी, जब उपमेय पर उपमान का आरोप हो। या ऑप्शन डी, उपमेय व उपमान में समानता की स्थापना हो। आप लोग जल्दी से अपना क्वेश्चन कमेंट कीजिए, ये इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है। ऑप्शन बी यहां पे सही हो जाएगा। उत्प्रेक्षा अलंकार वहां होता है जहां पे उपमेय में उपमान की कल्पना की जाती है, और जब ये कल्पना ही नहीं रह जाती, जब ए, एक में एक को बिल्कुल भेद रहित आरोप हो जाता है तो वहां पर रूपक अलंकार हो जाता है दोस्तों। ये भी आपको ध्यान रखना है। उम्मीद है ये वीडियो आपको बिल्कुल पसंद आई होगी। छोटी वीडियो है लेकिन बहुत ज्यादा मैंने क्वेश्चन आपको करा दिया है। कल से 30 मिनट की वीडियो आएगी, डेली क्लास भी आएगा, तो आप लोग एक्टिव रहिएगा चैनल पे, बेल आइकन को ऑन करके सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।